Hello guys, welcome back to this channel. So friends, recently Indian market में हमें Vivo V29e smartphone देखने को मिला था और अभी फाइनली इंडियन मार्केट के अंदर हमें Vivo V29 सीरीज़ के बाकी दो स्मार्टफोन भी देखने को मिलेंगे। और आज के इस वीडियो में हम basically Vivo V29 5G smartphone के कंफर्म स्पेसिफिकेशन पर बात करने वाले हैं और ये स्मार्टफोन इंडिया पे आपको कब तक देखने को मिलेगा और स्मार्टफोन की प्राइस क्या रहने वाली है इस पर भी बात करेंगे। और फ्रेंड्स, रिसेंटली हमने Vivo V29 और Vivo V27 smartphone का कंपैरिजन वीडियो भी बनाया था, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा, आप चेकआउट कर सकते हो। सो वीडियो जरा सा भी पसंद आए लाइक जरूर कर देना और चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब भी कर लो डेली ऐसे ही स्मार्टफोन से रिलेटेड वीडियोस पाते रहने के लिए। सबसे पहले फ्रेंड्स, स्मार्टफोन के डिजाइन वगैरह के बारे में बात करें तो Vivo V29 5G smartphone काफ़ी प्रीमियम डिजाइन के साथ आता है और यहाँ पर फ्रेंड्स रिंग शेप के अंदर एलईडी फ्लैश दी गई है जो कि काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगती है। और स्मार्टफोन के इस बार चार कलर ऑप्शन आने वाले हैं, जिनमें आपको पर्पल और मैरून दो न्यू कलर ऑप्शन देखने को मिलेंगे। और ये स्मार्टफोन 7.4 mm की थिकनेस पे आता है और वेट भी 176 ग्राम दिया गया है, तो काफ़ी स्लिम और लाइट वेट रहता है। और यहाँ पर फ्रेंड्स आपको डेफिनेटली प्लास्टिक फ्रेम देखने को मिलेगा, लेकिन बैक साइड पे ग्लास पैनल आने वाला है और यहाँ पर आपको कलर चेंजिंग बैक देखने को मिलेगी। सो नो डाउट स्मार्टफोन का इन हैंड फील काफ़ी ज़बरदस्त होने वाला है। एंड अब फ्रेंड्स स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करें तो Vivo V29 5G smartphone में 6.78 इंचेस का काफ़ी large 3D curved AMOLED panel आता है। और यहाँ पर फ्रेंड्स इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि इस बार आपको 1 बिलियन प्लस कलर्स और H D ten plus certification के अलावा 1.5 के रेजोल्यूशन देखने को मिलेगा। कंटेंट वॉचिंग के लिए स्मार्टफोन में डिस्प्ले काफ़ी औसम देखने को मिलती है और स्मार्टफोन में आपको कंटेंट वॉचिंग के टाइम कलर्स काफ़ी शार्प और एक्यूरेट देखने को मिलेंगे। इवन स्मार्टफोन में 120 हर्ट्ज की higher screen refresh rate, 360 hertz का टच सैम्पलिंग रेट भी आने वाला है। तो गेमिंग एक्सपीरियंस यहाँ पर आपको बढ़िया देखने को मिलेगा और स्मार्टफोन में फ्रेंड्स अप टू 1300 नीट्स की पीक ब्राइटनेस देखने को मिलती है। सो अगर आप एच डी आर कंटेंट देखोगे और स्मार्टफोन को अगर डायरेक्ट सनलाइट में भी लेकर जाओगे तो स्मार्टफोन में आपको विजिबिलिटी को लेकर कोई भी इशू देखने को नहीं मिलेगा। एंड ऑफकोर्स यहाँ पर अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी देखने को मिलता है। सेकंड दोस्तों परफॉर्मेंस के बारे में बात करें तो Vivo V29 smartphone के ग्लोबल वेरिएंट में हमें स्नैपड्रैगन 778G वाला प्रोसेसर देखने को मिला है, जो कि फ्रेंड्स ओल्ड प्रोसेसर है और ये सिक्स एन एम फैब्रिकेशन पर आता है। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पर आपको बैटरी ड्रेन ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगा। और इस चिपसेट के अंततः स्कोर की बात करें तो ये फाइव लाख फिफ्टी थाउजेंड तक चले जाते हैं। सो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस भी सही देखने को मिल जाएगी। और फ्रेंड्स स्नैपड्रैगन 778G processor performance के मामले में काफ़ी ज़्यादा स्टेबल रहता है और यहाँ पर फ्रेंड्स आपको लॉन्ग टर्म यूजेस के अंदर कोई भी हीटिंग इश्यूज भी देखने को नहीं मिलेंगे।
लेकिन फ्रेंड्स ये हेवी गेमिंग के लिए बिल्कुल भी नहीं है, बट स्टिल स्मार्टफोन में आप नॉर्मल गेमिंग कर पाओगे। और यहाँ पर फ्रेंड्स आपको L P D D R four X RAM के साथ U F S two point two storage का सपोर्ट देखने को मिलेगा। बाकी स्मार्टफोन इस बार eight two fifty six G B base variant के साथ आने वाला है और यहाँ पर आपको twelve two fifty six G B top variant देखने को मिलेगा। एंड ऑफकोर्स यहाँ पर friends out of the box Android thirteen आने वाली है, जहाँ पर फनटच ओएस थर्टीन का सपोर्ट देखने को मिलेगा। और स्मार्टफोन में अगेन आपको टू ईयर के मेजर ओएस अपडेट्स भी दिए जाएंगे। एंड अब दोस्तों कैमरा डिपार्टमेंट के बारे में बात करें तो यहाँ पर लिटरली कोई भी अपग्रेड नहीं किया गया है, because friends Vivo V twenty nine smartphone में again fifty plus eight plus two megapixel का ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है। और यहाँ पर फ्रेंड्स अगेन आपको Sony I M X seven double six V O I S main sensor देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी बढ़िया सेंसर रहता है। और यहाँ पर फ्रेंड्स आपको कैमरा क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जाएगी। लेकिन फ्रेंड्स इस बार आपको Vivo V twenty nine smartphone में फोर के थर्टी एफ पी एस तक मैक्स वीडियो रिकॉर्डिंग का सपोर्ट देखने को मिलेगा, जो कि फ्रेंड्स एक डाउनग्रेड रहता है, because last time Vivo V twenty seven smartphone में हमें फोर के सिक्सटी एफ पी एस तक वीडियो रिकॉर्डिंग का सपोर्ट देखने को मिला था। और फ्रंट साइड सेल्फी की बात करें तो Vivo V twenty nine five G smartphone में अगेन फिफ्टी मेगापिक्सल का सेंटर पंचोल कटआउट के साथ सेल्फी शूटर देखने को मिलता है। और यहाँ पर friends Samsung J N one sensor दिया गया है और स्मार्टफोन में आपको फ्रंट कैमरा से भी फोर के थर्टी एफ पी एस तक वीडियो रिकॉर्डिंग का सपोर्ट देखने को मिलेगा। और इसका रीजन ये है कि Snapdragon seven seventy eight G processor four K sixty F P S video recording को सपोर्ट नहीं करता है। और guys battery life and charging capacity के बारे में बात करें तो Vivo V twenty nine five G smartphone में अगेन forty six hundred M H की डिसेंट बैटरी देखने को मिलती है। सो यहाँ पर आपको बैटरी बैकअप बढ़िया देखने को मिल जाएगा, because स्मार्टफोन में सिक्स एन एम का प्रोसेसर आता है तो बैटरी ड्रेन ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगा। और स्मार्टफोन को चार्ज करने के लिए इस बार फ्रेंड्स एटी वोल्ट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिलने वाला है, जिससे स्मार्टफोन को आप अराउंड थर्टी टू थर्टी फाइव मिनट्स में फुल चार्ज कर पाओगे। एंड लास्ट में कुछ अदर डिटेल्स की बात करें तो Vivo V twenty nine five G smartphone में अगेन आपको मोनो स्पीकर देखने को मिलेगा, जिसकी साउंड क्वालिटी आई थिंक आपको बढ़िया देखने को मिल जाएगी। लेकिन फ्रेंड्स स्मार्टफोन में three point five M M jack देखने को नहीं मिलता है। और यहाँ पर इस बार आपको ब्लूटूथ वर्जन 5.2 वाईफाई 6 का सपोर्ट देखने को मिलेगा। बट ऑफकोर्स स्मार्टफोन में N F C Widevine L one का सपोर्ट आता है, तो आप नेटफ्लिक्स, अमेजॉन प्राइम वीडियो वगैरह पे एच डी आर में कंटेंट एंजॉय कर पाओगे। और स्मार्टफोन में आई थिंक आपको एक्स एक्सिस मोटर भी देखने को मिलेगी, तो हैप्टिक फीडबैक भी औसम होने वाले हैं। एंड फाइनली प्राइस पॉइंट के बारे में बात करें तो Vivo V twenty nine five G smartphone के अगेन प्राइस आपको ओवर प्राइस देखने को मिलेगी, बिकॉज फ्रेंड्स ये स्मार्टफोन इंडियन मार्केट में इस बार भी thirty two thousand triple nine rupees के अराउंड आने वाला है। और इस प्राइस सेगमेंट के अकॉर्डिंग इस स्मार्टफोन में स्पेसिफिकेशन बिल्कुल भी जस्टिफाइड नहीं मिलते हैं। और फ्रेंड्स लॉन्चिंग के बारे में बात करें तो Vivo V twenty nine E already India में लॉन्च हो चुका है और vivo v29 series के स्मार्टफोन को भी टीज करना स्टार्ट कर दिया है। सो या आपको vivo v29 series के दोनों स्मार्टफोन vivo v29 और vivo v29 pro smartphone Indian market में सितंबर मंथ के एंड में देखने को मिलेंगे। तो फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। होपफुली आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और डेली ऐसे ही स्मार्टफोन से रिलेटेड वीडियोज़ के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना।